ये अनवांटेड facial hair हो या फिर upper lip hair, इसे रिमूव करने में हमारी Homeremedies बहुत ही बेहतरीन काम करती है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurvedic health and beauty में। गाइस, वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ऐसी यूजफुल वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए, क्योंकि आज की वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ अनवांटेड upper lip hair को रिमूव करने का बहुत ही आसान सा घरेलू तरीका। तो चलिए इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आपको एक कटोरी लेना है, यानी कि बॉल लेना है, उसमें आपको डालना है एक चम्मच गेहूं का आटा। गेहूं का आटा यानी कि हमारे स्किन के अनवांटेड हेयर को रिमूव करने में बहुत कारगर होता है। बहुत पुराने समय से हमारी दादीज नानी इसका यूज़ करते आ रहे हैं अनवांटेड हेयर को रिमूव करने के लिए। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे एक चम्मच बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। बेसन जो होता है वो भी हमारी स्किन को लाइटन ब्राइटन करने में, अनवांटेड हेयर को रिमूव करने में हेल्प करता है। उसके बाद इसमें डालेंगे हम हल्दी आधा चम्मच। हल्दी इसमें ज़रूर डालनी है क्योंकि हल्दी जो होती है हमारे लिए हीलिंग का काम करती है, हमारी स्किन पर किसी तरह का घाव नहीं होने देती, क्योंकि जब हम अनवांटेड हेयर को रिमूव करेंगे तो वहाँ पर किसी तरह का पेन या किसी तरह की कोई एलर्जी नहीं हो पाएगी, इसीलिए हम हमें इसमें हल्दी ज़रूर ऐड करना है। उसके बाद हाफ लेमन हम इसमें स्क्वीज कर देंगे। उसके बाद हम इसमें तीन चम्मच पानी डालेंगे, या फिर आप रोज़ वाटर की हेल्प से भी इस पैक को बना सकते हो। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना है, एक स्मूथ पेस्ट इसका तैयार कर लेना है। गाइस, ये जो पैक है ये सिर्फ आपके चेहरे के, ये सिर्फ आपके अपर लिप के अनवांटेड हेयर को रिमूव करने में ही कारगर नहीं है, बल्कि ये आपके पूरे फेस के अनवांटेड हेयर को रिमूव करने में भी कारगर है। इसके अलावा अगर आपके मुंह के चारों तरफ डार्क पैचेस पड़ जाते हैं तो उसे भी रिमूव करके आपकी स्किन को लाइटन करने में हेल्प करता है। तो चलिए जान लेते हैं इसको अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद इस पैक को अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई करना है। तो गाइज, ये जो पैक है ये आपके स्किन पर पड़े हुए डेड सेल और टैनिंग को रिमूव करने में भी हेल्प करता है। तो इसे अप्लाई करने का तरीका जानने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि गाइज, मेरे चैनल पर बहुत ही अच्छी यूजफुल वीडियोस हैं, तो प्लीज़ आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें और प्लीज़ हमें सपोर्ट ज़रूर करें। तो इस तरह से आपको अपने अपर लिप पर और माउथ के चारों तरफ इस तरह से लगा लेना है। आप चाहें इसे पूरे फेस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। एक्चुअली मैंने बैक कैमरा सेट किया इसलिए मुझे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था। तो गाइज, इस पैक की एक थिक लेयर आपको लगानी है, पतली लेयर नहीं लगानी, थिक लेयर लगानी है।
तो इस
इस तरह से इस पैक को अच्छे से आपको अपने मुंह के चारों तरफ लगा लेना है, या फिर आप पूरे फेस पर भी इसको लगा सकते हो। बीस मिनट के लिए छोड़ देना, बीस मिनट बाद ये सेमी ड्राई हो जाएगा। तो आपको इस तरह से अपर डायरेक्शन में इसको रिमूव करना है। आप देख सकते हो इस तरह से अपर डायरेक्शन में रिमूव करना है, जैसा कि मैंने अपर लिप पर दिखाया, फिंगर की हेल्प से आपको रिमूव करना है। उसके बाद माउथ के चारों तरफ इस तरह से अपर डायरेक्शन में इसको रिमूव करना है। थोड़ा सा ज़्यादा सूख गया है, पर ये जब हल्का सा गीला हो तभी इसको रिमूव करके अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। वीक में दो से तीन बार रेगुलर इस पैक का आपको इस्तेमाल करते रहना है। कुछ महीनों तक रेगुलर इस्तेमाल करने से आपके जो अनवांटेड upper lip hair या facial hair है वह नेचुरली रिमूव हो जाते हैं और रेगुलर आप यूज करते रहते तो बिल्कुल ये ख़त्म भी हो सकते हैं। तो इस तरह से आपको इसको यूज करना है। कोई क्वेरी रह जाती है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर में आप हमें पूछ सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा देखते रहने के लिए। इसके अलावा मेरे चैनल पर स्किन केयर और हेयर केयर की बहुत अच्छी अच्छी रेमेडीज हैं, तो आप उन्हें भी प्लीज़ ज़रूर देखें। इस चैनल को सपोर्ट करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और कोई भी क्वेरी आपकी रह जाती तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks watching, take care, bye bye.